एस्ट्रो लवर्स जोतिश सूत्र को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन दबाइए हमारे लेटिस्ट वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए तो क्या इसकी पीछे भी कोई वास्तु का सिग्निफिकंस है बिलकुल है निशा बिलकुल है हमने यह जो पिंक कलर यूस किया है इसके पीछे एस्ट्रो परस्पेक्टिव बहुत इंपोर्टन रोल प्ले करता है निशा आपकी बात सही है पिंक ए लिल अनुशुल कलर अनुशुल ही नहीं पिंक is considered to be a feminine color, उसे strained रंग मानते है you know there is a saying in English pink for girls and blue for boys but that's what the general perception is रंगो में ऐसा होता नहीं है, colors are gender neutral जब भी हम अलग-अलग रंगो का इस्तमाल करते हैं तो उन रंगो का इस्तमाल तभी करते हैं जब वो रंग जो घर के ओनर है उनकी कुंदी के साथ और दिशा के साथ सही बैठते हैं तो यहां पे हमने जो पिंक colors के sofa लिये हैं इसका कारण ये है कि ये अगनी कोना है this is the southeast corner of the living room अगनी कोना एक ऐसा कोना है जिस पे शुक्र का the planet Venus, you know it governs that corner उसका बहुत ज्यादा वर्चस हो होता है तो अगर मुझे शुक्र को balance करना है, शुक्र को powerful करना है, शुक्र की strength को और बढ़ाना है अगर मैं pink color को इस corner में introduce करता हूं तो उसकी जो impact है वो owner की कुंडली में होगी और उनका Venus powerful होगा अब देखिए इंडिया के best astrology expert पूरे वीडियोज देखने के लिए Google Play Store पर डाउनलोड करें astrology TV app, Amazon Fire Stick पर डाउनलोड करें astrology TV app Airtail DTH पर सब्सक्राइब करें एस्टरवानी चैनल Dish TV और D2H पर सब्सक्राइब करें जोतिश दुनिया ।